हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे कई सारे सब्सक्राइबर मुझसे यह सवाल करते रहते हैं। हाल ही में मैं एक लाइव सेशन में आया हुआ था और लाइव सेशन में ये भी सवाल आ रहा था कि रेलवे में जो डिपार्टमेंटल परीक्षा होता है उसमें age limit क्या रहती है, कितने एज तक उस फॉर्म को भरा जा सकता है। तो आइए दोस्तों, मैं आज बताने वाला हूं कि रेलवे में जो डिपार्टमेंटल परीक्षा होता है जिसका नाम GDC है, इसके लिए क्या age limit होती है। भारतीय रेलवे में प्रत्येक जोन में यह डिपार्टमेंटल परीक्षा आती रहती है। तो दोस्तों, मैं आप लोग को GDC के बारे में बताता हूं कि इसका age limit क्या रहती है। तो जब GDC के द्वारा कोई भर्ती निकलती है तो उसमें age limit बयालीस साल रहती है, यानी जो जनरल कैंडिडेट हैं वो बयालीस साल की उम्र तक उस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद ओबीसी के लिए छूट मिलती है और एससी एसटी को भी छूट मिलती है। तो कितनी मिलती है? तो तीन साल मिलती है ओबीसी को, यानी 45 साल तक जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं उस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद एससी एसटी को भी छूट मिलता है। तो एससी एसटी को कितना मिलता है? तो पाँच साल छूट मिलता है, यानी बयालीस में पाँच जोड़ लीजिए सैंतालीस साल। तो सैंतालीस साल तक के उम्र तक के जो कर्मचारी होंगे एससी एसटी के अंतर्गत, वो लोग GDC का फॉर्म भर सकते हैं। अंत में अब दोस्तों मैं ये भी बता देता हूं कि यह जानकारी मैं कहां से लिया है और आप लोग भी इस जानकारी को गूगल में सर्च कर सकते हैं। साउथ सेंट्रल सिकंदराबाद में दिसंबर 2018 में जो GDC का नोटिफिकेशन आया था उसी में यह सब कुछ दिया हुआ है। आप लोग चाहे तो गूगल में सर्च कर सकते हैं, उस वीडियो को आप लोग निकाल सकते हैं और देख सकते हैं। फ्यूचर में अगर कुछ चेंजेस होता है तो मैं इसके लिए आप लोग को अपडेट दे दूंगा, बट अब तक GDC का यही age limit है। तो यह age limit आप लोग को कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो आप लोग को मालूम चल गया कि रेलवे में जो डिपार्टमेंटल परीक्षा होता है जिसका नाम GDC है उसमें क्या age limit होती है। इस वीडियो में यही जानकारी देना था। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।